नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। ghevar राजस्थान की ट्रेडिशनल मिठाई है। यह maida के बने हुए डिस्क शेप होते हैं, जिसे फ्राई करके Sugar Syrup यानी कि Chashni में डिप किया जाता है। लेकिन इस वीडियो में हम instant ghevar बनाएंगे, वो भी ब्रेड से, जिसे पहले हम फ्राई करेंगे और Chashni में डिप करेंगे और फिर उसके ऊपर से Malai और dry fruits से garnish करेंगे। चलिए बनाते हैं malai ghevar। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सबसे पहले garnishing के लिए Malai तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक पतीली ली है जिसमें कि 1 litre दूध ले लिया है। दूध हम फुल क्रीम ही लेंगे और इसे गर्म करने के लिए रख देंगे। जब दूध गर्म हो जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे इसी तरह से आधा घंटे के लिए बॉईल होने देंगे, जब तक कि दूध काफ़ी गाढ़ा ना हो जाए। इसे बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे जिससे कि दूध पतीली में नीचे ना लगे। आप देखेंगे कि Malai दूध के ऊपर आ गई है। इसे भी बीच-बीच में दूध के साथ मिक्स करते रहेंगे और अब इसे दूसरी गैस पर रख देते हैं क्योंकि दूध बॉईल होने में अभी आधा घंटा लगेगा। अब Chashni बना लेते हैं। इसके लिए एक बर्तन में आधा cup पानी और 1 cup चीनी डाल दें। दोनों को मिक्स कर दें और गैस पर गर्म करने के लिए रख दें। गैस की फ्लेम को हम लो मीडियम पर ही रखेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे जब तक कि चीनी मेल्ट ना हो जाए। देखिए बॉईल आ गई है और चीनी भी मेल्ट हो गई है। इसे 2 मिनट के लिए इसी तरह से बॉईल होने दें। 2 मिनट हो गए हैं। इसे अपनी उंगली से चेक कर लेते हैं। ये काफ़ी गर्म है। इसे थोड़ा ठंडा होने पर ही अपना हाथ लगाएं। इसे हम उंगलियों से चेक कर लेते हैं। यह चिपचिपा लग रहा है, कोई भी तार नहीं है। हमें ऐसी ही Chashni बनानी है। गैस को ऑफ कर दें। इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख दें। अब ghevar बना लेते हैं। इसके लिए मैंने बड़े साइज़ की 4 Bread Slice ली हैं। आपके पास यदि छोटी वाली ब्रेड है तो आप छोटी Bread Slice ले सकते हैं। अब एक Bread Slice को ले लें और उसी के साइज़ के अनुसार किसी भी डब्बे का ढक्कन, प्लेट कुछ भी ले लें। मैंने यहाँ पर एक छोटी प्लेट ली है जिसे ब्रेड पर उल्टा रख दिया है और इसे चाकू की सहायता से चारों तरफ से कट लगा लें। अब इसके चारों ओर जितनी भी एक्स्ट्रा ब्रेड है उसे निकाल दें और इसका एक राउंड बना लें।
अब एक छोटी कटोरी, ढक्कन या कटर जो भी आपके पास है उसे ले लें और इस ब्रेड के बीच में रखकर उसका भी कट लगा लें और जो बीच वाली ब्रेड है उसे भी निकाल कर अलग कर दें। यह तैयार है और इसी तरह से बाकी की Bread Slices को भी हम काट लेंगे। पहले प्लेट रखकर कट कर लें और एक्स्ट्रा ब्रेड को निकाल दें और डिस्क के बीच में छोटे कटर को रखकर उसे बीच से भी काट कर तैयार कर लें। इसी तरह से हम सारे डिस्क तैयार कर लेंगे। 25 मिनट हो गए हैं, दूध को भी चेक कर लेते हैं। दूध काफ़ी थिक हो गया है। इसमें चौथाई कप चीनी डाल दें और उसे भी मिक्स कर दें। चीनी जब मेल्ट हो जाएगी तो थोड़ा सा पानी छोड़ देती है, इसलिए इसे दो मिनट और पकने दें और चौथाई चम्मच इलायची पाउडर भी डाल दें, Cardamom powder. यहाँ पर आप चाहें तो थोड़ी सी केसर भी डाल सकते हैं, इससे इसका कलर थोड़ा येलो हो जाएगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाएगा। ठंडा होने पर यह और भी थिक हो जाएगा, इसलिए मुझे इसकी कंसिस्टेंसी इतनी ही चाहिए। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख दें। अब ghevar को फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन ले लें जिसमें कि Desi Ghee डाल दें और उसे गरम कर लें। जब ये घी गरम हो जाए तो हमने जो ब्रेड की डिस्क बनाई है उसे इसमें डाल देंगे और हल्का हल्का दबाते हुए और उसके ऊपर घी डालते हुए सेक लेंगे। जब ये सिक जाएगा तो हम इसे पलटते हुए दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लेंगे। यहाँ पर हमने Desi Ghee का यूज़ किया है, आप चाहें तो रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Desi Ghee में इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ फ्राई करते समय हम एक बात का और ध्यान रखेंगे कि घी बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ठंडा नहीं होना चाहिए। यदि हम ज़्यादा गर्म या ज़्यादा ठंडे घी में ब्रेड को डाल देंगे तो वो सारा घी एब्जॉर्ब कर लेगी और ghevar बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगा। इसके लिए घी को जब हम बॉइलिंग पॉइंट पर जाता है, बहुत तेज़ी से उसमें से धुआँ निकलने लगता है, उससे पहले ही, उससे जस्ट पहले हम ब्रेड को डाल देंगे, जिससे कि ब्रेड घी को एब्जॉर्ब भी नहीं करेगी और जलेगी भी नहीं। Ghevar सिक गया है, इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से सारी ब्रेड एक एक करके सेक लेंगे। Ghevar को पैन से निकालते समय फॉर्क या स्पून से ही निकालेंगे, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा घी होगा वो भी निकल जाएगा। आप इन्हें बनाकर ठंडा करके किसी भी एयर टाइट डब्बे में पंद्रह दिन के लिए रख सकते हैं। इसे फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है और जब भी आपका ghevar खाने का मन करे इसे गर्मा गर्म Chashni में एक मिनट के लिए डिप कर दें और इसे दोनों साइड से अच्छी तरह से Chashni लगा लें।
इसे निकाल कर प्लेट में रख लें और इसके ऊपर हमने जो Malai बनाई है उसे अच्छी तरह से लगा दें। थोड़ी सी इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें या फिर ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं। ये दोनों तरीके से बहुत अच्छा लगता है। जल्दी ही मिलते हैं नई वीडियो के साथ।